दिल्ली में कुख्यात, काला, जेटरी, ग्याइंग के शाप शुटर को ATS द्वारका ने ग्रिफतार किया DCP शंकर चोधरी की मुताभी गुप्त और सूजना के बाद द्वारका ATS इंचाज कमलेस कुमार के नेतेवर में एक टीम बनाएगी टीम ने मुख्यूबिर और तक्निकी मदद की लेते वे जजजर लेलवे स्टेशन दे परवीन को ग्रिफतार किया आरोपी परवीन बाबा ही द्वात नगर में एक व्यक्ति से फाइरिंग से धमकागर 20 लाग रुपे की रंगदारी मांगने का आरोप है आपको बता दें कि आरोपी परवीन शाप शूटर है और जेटरी गांका सिक्रिये सदस से बताया जाता है इस पर नो रंगदारी लूट और आमस के मामले शामिल है दौरगा पुलिस के दावा है कि परवीन की गरिपतारी से दो और मामले सुलियाए जा चुके है तेरो और चौदर की रात को हम इस पर लीड लगा कर काम करते हैं और सिक्रेट इंफरमेशन के बेसिस पर जो पहला अभ्यूब था एकबाल आफ्टर एंट एक्सचेंज और फायर जवाबी कारवाई में आत्मरक्षा के लिए इसको एप्रिहेंट करते हैं इसके पाउं में गोली लगती है और ये पहला अभ्यूब्ध है जो गिरफतार होता है उसके बाद इसी से पता चलता है कि इस घटना में दो लड़के आये थे तो जो दूसरा लड़का रह गया था वो पता चलता है कि काला जिटेरी का शार्प शूटर है और उसकी खोज हम बहुत दिनों से कर रहे थे जैसा कि आपको पहले बता रखा है कि ऑपरेशन वर्चस में किसी भी क्रिमिनल को नहीं छोड़ा जाता और क्रिमिनल की किसी भी प्रकार से कोई भी आदमी चाहें किसी भी भेश में हो अगर मदद कर रहा है तो उस पर भी सब्त करवाई की जाती है अतक प्रयास के बाद दूसरा जो मिंपर है जो शार्प शूटर है परवीन अल्यास टुना अल्यास जसा इसको हमारी ऑपरेशन्स यूनिट एसपी विजय सिंग इंस्पेक्टर कमलेश एडियस के जो इंचार्ज है और इसमें जो बहुत अच्छा काम किया है और पुलिस कर्मियों के साथ